So now we are going to complete our chapter. This is part number 4 and the topic's name is India and other neighbors. So जैसे अभी अभी हमने पढ़ा about Pakistan in part number 3, अभी हम पढ़ने वाले हैं कि कैसे इंडिया और दूसरी साउथ एशियन कंट्रीज का रिलेशन है, क्या-क्या उनमें डिस्प्यूट है और कैसे कैसे वो कॉपरेट कर रहे हैं। सबसे पहले जो हम रिलेशन पढ़ने वाले हैं that is India and Bangladesh का। आपको पता है ये इंडिया का नॉर्दर्न रीजन है, ये नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है और ये बांग्लादेश है। So we will read about the relation of Bangladesh and India. तो हम मैप के थ्रू समझेंगे। सबसे पहली जो चीज है वो है कि जो हमारे डिस्प्यूट हैं वो कौन-कौन से हैं। हम ऐसे पढ़ेंगे कि इंडिया को क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं बांग्लादेश से, फिर हम पढ़ेंगे बांग्लादेश को इंडिया से क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि इंडिया को क्या प्रॉब्लम है बांग्लादेश से। सो, एक कॉमन प्रॉब्लम के बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं, that is rivers. Ganga water और ब्रह्मपुत्रा जो है उसके बारे में डिस्प्यूट है दोनों कंट्रीज के बीच में। तो आप देख सकते हो कि जो गंगा है वो पहले इंडिया में आ रहा है, अगर इंडिया यहीं पर पानी को रोक ले तो क्या होगा, बांग्लादेश को सप्लाई नहीं होगी। और ये जो ब्रह्मपुत्रा रिवर है, अभी यहाँ पर ये तिब्बत वाले एरिया में तो इसे सैंगपो बोलते हैं, पर हमारी कंट्री में तो ब्रह्मपुत्रा बोलते हैं। तो ब्रह्मपुत्रा जो है वो भी पहले इंडिया में आ रही है, तो बांग्लादेश को जो है वो कमी हो सकती है। तो this is one of the common problem India और बांग्लादेश में, गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा रिवर। उसके बाद हम देखेंगे कि इंडिया को क्या-क्या प्रॉब्लम है बांग्लादेश से। तो बांग्लादेश जो है उसने कहा कि हमारे रीजन से कोई भी इलीगली इमिग्रेशन करके नहीं जाता इंडिया में, तो बांग्लादेश ने रिफ्यूज कर दिया। पर इंडिया सेज कि बांग्लादेश से बहुत सारे जो लोग हैं वो इलीगली जो है बॉर्डर क्रॉस करके इंडिया में आए हैं। देन बांग्लादेश जो है वो anti Indian Islamic fundamentalist groups को सपोर्ट करता है। इंडिया का कहना है कि जैसे अभी हमने लास्ट टॉपिक में पढ़ा था कि आईएसआई जो है वो अलग-अलग कंट्रीज में छुप कर इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में जो है अटैक करने की कोशिश करती है, तो इंडिया की गवर्नमेंट का कहना है जो बांग्लादेश है वो उसे सपोर्ट करता है। उसके बाद बांग्लादेश ने रिफ्यूज कर दिया कि अगर हमारे देश मतलब इंडिया के सैनिकों को अगर नॉर्थ ईस्ट में जाना है, मान लो यहाँ से जाना है, तो हमारे सैनिक जो हैं वो बांग्लादेश का रास्ता यूज करके नहीं जा सकते। उन्हें अगर वो रास्ता जो है वो छोटा पड़ता है तब भी बांग्लादेश की गवर्नमेंट ने मना कर दिया कि जो इंडिया के जो भी ट्रूप्स हैं they will not, uh, travel through Bangladeshi territory ठीक है? उसके बाद इंडिया की फिफ्थ प्रॉब्लम है, वो है कि जो बांग्लादेश है, उसने नेचुरल गैस एक्सपोर्ट करने को मना कर दिया कि हम इंडिया को नहीं करेंगे। सिक्स प्रॉब्लम है कि जो म्यांमार है, वो ऐसा करना चाहता है मतलब एक्सपोर्ट हमें करता है, पर जो बांग्लादेश है, उसने कहा कि ये जो नेचुरल गैस है बांग्लादेश से आएगी, वो नो जो नेचुरल गैस म्यांमार से आएगी, वो बांग्लादेश की टेरिटरी से निकलकर इंडिया तक नहीं पहुंचेगी। ठीक है, उन्हें कोई और ये वाला रास्ता जो है ढूंढ के फिर सप्लाई करना पड़ेगा इंडिया को। तो यही लिखा है मैंने कि म्यांमार जो है वो नेचुरल गैस को एक्सपोर्ट नहीं करता, कर सकता थ्रू बांग्लादेशी टेरिटरी। अब हम पढ़ेंगे कि बांग्लादेश को हमसे क्या क्या प्रॉब्लम है। बांग्लादेशी गवर्नमेंट कहती है कि जो इंडिया है वो एक रीजनल बुली की तरह है, वो हमारे इंटरनल अफेयर्स के अंदर क्या है एक तरह से टांग अड़ाता है। उसके बाद जो नेचुरल गैस है उसमें जो है इंडिया इलीगली जो है अपने पास करता है कि जो बांग्लादेश का नेचुरल गैस है वो क्या करते हैं, इलीगली अपनी कंट्री में लेके आता है। तो that is the problem of Bangladeshi government. उसके बाद थर्ड प्रॉब्लम है, बांग्लादेश की गवर्नमेंट कहती है कि जो इंडिया है that encourages rebellion in Chittagong hill tracts, ठीक है। उसके बाद बांग्लादेश कहता है कि जो इंडिया है वो अनफेयर हो जाता है कई बार ट्रेड के मामले में। तो आपने देख लिया दोनों के बीच में क्या क्या प्रॉब्लम है। तो आपने सैनिक वाला देख लिया, नेचुरल गैस देख लिया, तो आसान है। एंटी इंडियन इस्लामिक ग्रुप हमने लास्ट वीडियो में भी पढ़ा था, तो भी याद हो जाएगा आपको। अब हम पढ़ेंगे इंडिया और बांग्लादेश के कॉपरेशन के बारे में। तो कॉपरेशन का अगर आप देखो तो हमारी एक जो प्रोग्राम है जिसे बोलते हैं इंडिया की लुक ईस्ट पॉलिसी, ठीक है। इंडिया की लुक ईस्ट पॉलिसी क्या है कि हम, हमने एक पॉलिसी बनाई जिसकी वजह से जो हमारी सारी कंट्रीज हैं वो क्या करेंगी, एक दूसरे के साथ कॉपरेट करेंगी। तो ये वही पॉलिसी है, इसका पार्ट जो है वो बांग्लादेश भी है। नाउ जो आपने देख लिया कि हम क्या करना चाहते हैं, पूरे साउथ ईस्ट एशिया को लिंक करना चाहते हैं इस पॉलिसी के थ्रू, और बांग्लादेश ने हमारी इस पॉलिसी को जो है उसमें पार्टिसिपेट किया है, सपोर्ट किया है। हम बांग्लादेश और इंडिया जो है वो इन्वायरमेंट के इशू पर और डिजास्टर मैनेजमेंट के इशू पर कॉपरेट करते हैं। उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, 2015 में क्या हुआ कि जैसे कई ऐसे रीजन थे जो कि इंडिया और बांग्लादेश के छोटे छोटे रीजन थे जो कि ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन उनकी थोड़ी सही नहीं हो रखी थी, ठीक है। मतलब जो इंडिया के एक्चुअल में इंडिया के लोग थे वो इस वाली टेरिटरी में आ रहे थे तो बहुत ज़्यादा वेल डिफाइंड टेरिटरी नहीं थी। तो जहाँ पर इंडियन ओरिजिन के और इंडिया के कल्चर से रिलेटेड लोग थे, वो वाले रीजन को बांग्लादेश ने इंडिया को दे दिया और वाइस वर्सा इंडिया ने बांग्लादेशी कल्चर वाले लोगों को और उस रीजन को बांग्लादेश को दे दिया। तो this is known as exchange of enclaves ठीक है? ये एनक्लेव का जो एक्सचेंज एनक्लेव मतलब ये जो जगहें हैं, इन्हें एक्सचेंज किया था हमने 2015 में and this is very important cooperative step taken by Bangladeshi and Indian government उसके बाद हम दोनों जो कंट्रीज़ हैं, वो क्या करती हैं कि हम कॉमन थ्रेट्स जो हैं हम दोनों के लिए, उसे ढूंढते हैं कि हाँ हम दोनों कंट्री के लिए ये चीज़ जो है वो खतरनाक है और उस चीज़ को सॉल्व करने की कोशिश भी करते हैं। तो अब हम देखेंगे नेपाल और इंडिया के बीच में कैसे रिलेशन है। तो नेपाल और इंडिया का जो रिलेशन है, वो पहले इसमें क्या था कि अब हम उसी तरीके से देखेंगे इंडिया को क्या क्या दिक्कत है नेपाल से और नेपाल को हमसे क्या मसला है, ठीक है? उसके बाद हम देखेंगे कि क्या क्या हम कॉपरेशन कर रहे हैं। तो नेपाल जो रीजन है ना, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी सबसे इम्पोर्टेंट वाला पार्ट क्या है कि कॉपरेशन के अंदर अगर आपको नेपाल जाना है तो आपको कोई वीज़ा नहीं चाहिए, कोई पासपोर्ट नहीं चाहिए, ठीक है? तो लोग जो हैं वो अपने अगर काम करना है, मान लो जो नेपाल के लोग हैं वो इंडिया के अंदर जॉब करते हैं तो they can travel very easily ठीक है? पाकिस्तान का जो वीज़ा है, हमने पढ़ा था, वो आसानी से मिल जाता है, पर यहाँ पर वीज़े की ज़रूरत ही नहीं है। तो आप देख सकते हो कि ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ऐसा कोई एग्ज़ाम्पल ना बहुत रेयर है, ठीक है? आपको पता है यूरोपियन यूनियन के अंदर आप ऐसे ट्रैवल कर सकते हो पूरे यूरोप में if you are the citizen of Europe तो पर यहाँ पर क्या है कि नेपाल और इंडिया बहुत क्लोज है तो ये वाला आप याद रखोगे। उसके बाद इंडिया को क्या है कि ट्रेड रिलेटेड डिस्प्यूट थे हम दोनों में पहले होते थे, ठीक है? अब क्या है कि इंडियन गवर्नमेंट कहती है there is inaction against the anti Indian elements तो बांग्लादेश और नेपाल वाली वही सेम बात है कि जो आईएसआई जैसे ग्रुप्स हैं, उन्हें ये जो गवर्नमेंट्स हैं वो कोशिश नहीं करती कि हटा दिया जाए क्योंकि वो एंटी इंडियन है। उसके बाद आपने जैसे पढ़ा था श्रीलंका के टॉपिक में कि यहाँ पे माओइस्ट मूवमेंट है। माओइस्ट लोग कौन होते हैं जो कि जो आपकी कंट्री की गवर्नमेंट है या फिर सरकार है, चाहे वो राजा हैं, जो भी हैं, उन्हें क्या है वायलेंस के तरीके से हटाना चाहती हैं, ठीक है? बहुत आ, मतलब लार्ज स्केल वायलेंस करने में बिलीव करते हैं ये लोग। तो इसलिए इंडिया को लगता है ये जो माओइस्ट मूवमेंट नेपाल की है, वो हमारे लिए भी एक सिक्योरिटी थ्रेट है, ठीक है? उसके बाद इस माओइस्ट मूवमेंट से ही इन्फ्लुएंस होकर इंडिया के अंदर बहुत सारे नक्सलाइट ग्रुप्स जो हैं वो क्रिएट हो रखे हैं फ्रॉम बिहार टू आंध्र प्रदेश, जो कि हमारी कंट्री में प्रॉब्लम्स क्रिएट करते रहते हैं। तो ये हमारी प्रॉब्लम है। उसके बाद नेपाल को हमसे क्या प्रॉब्लम है? नेपाल कहते हैं हमारे इंटरनल अफेयर्स में प्लीज़ ना इंटरफेयर करें आप। और हम क्योंकि एक लैंडलॉक्ड कंट्री है मतलब हमारे पास कोई भी सी नहीं पड़ता, ठीक है? आप समझ रहे हो ना कि जैसे आपका इंडिया है, इंडिया के अगर मैं आपको ऊपर ही दिखा दूँ तो इंडिया है और ये नेपाल है, ये वाला रीजन क्या है? नेपाल है। तो ये जो नेपाल है, सी तो नीचे है यहाँ पे यहाँ पे सी तो ये सी को कैसे रीच करेगा? With the use of Indian territory. तो ये वही बात कह रहे हैं नेपाल वाले कि हमें जो है इजीली सी का एक्सेस नहीं मिलता इंडियन टेरिटरी के थ्रू, ठीक है। उसके बाद हम कॉपरेशन को देख लेते हैं। कॉपरेशन वीजा पासपोर्ट वाली बात मैंने आपको बता दी। साइंटिफिक कॉपरेशन करते हैं हम, ठीक है, साइंस के मामले में एक दूसरे से चीज़ों का एक्सचेंज करते हैं। देन कॉमन नेचुरल रिसोर्सेज जो भी हैं हम वो शेयर करते हैं। और डेमोक्रेसी जो है, जैसे नेपाल के अंदर आपने पढ़ा था कि 2015 के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन बना है वहाँ का, तो अगर वो बहुत अच्छा चलता है और वहाँ पे डेमोक्रेसी बहुत अच्छी चलती है तो आने वाले समय में इंडिया और नेपाल का और भी अच्छा रिलेशन हो जाएगा। Now moving on to Sri Lanka and India. आपको पता है, आपने श्रीलंका के बारे में पढ़ा था कि वहाँ पे एथनिक कॉन्फ्लिक्ट है। तो जो एथनिक कॉन्फ्लिक्ट है श्रीलंका का, वो क्या है कि आपको पता है कि वहाँ पे तमिल ओरिजिन वाले लोग हैं, है ना। तो अभी हम उसे थोड़ा सा और फ्रेशन अप कर लेते हैं उस वाले टॉपिक को। मैंने आपको बताया था वहाँ पे एक लिट्टे नाम की कम्युनिटी है। तो आपको ये बात समझनी है, सारे तमिल जो हमारे वाले हैं इंडियन ओरिजिन वाले, वो सारे लिट्टे के पार्ट नहीं है, ठीक है। तो आप ये बात समझो कि वहां के तमिल में से कुछ थोड़े से पोर्शन के लोग जो है वो लिट्टे कम्युनिटी के पार्ट थे, जो कि इतनी वायलेंस क्रिएट कर रहे थे। तो अभी अगर आप देखोगे वहां पे एथनिक कॉन्फ्लिक्ट है, इसी की वजह से इंडिया और जो श्रीलंका है उनका जो रिलेशन है वो बहुत अच्छा नहीं है। इंडिया जो है वो बहुत ज़्यादा न्यूट्रल नहीं रह पाता, क्योंकि आपने देखा है कि जो लिट्टे कम्युनिटी है वो बहुत ज़्यादा वायलेंट थी और वो अपने एम को अचीव करने में, यानी कि तमिल इलम बनने में जो है किसी को भी ख़त्म कर सकती है, ठीक है। तो उसी चक्कर में इन्होंने अपने ही तमिल्स को भी मारा है और जो सिन्हालीज हैं उन्होंने भी कई टाइम जो है तमिल्स को मारा है, आर्मी द्वारा कई बारी ऐसा हुआ है। तो इसकी वजह से, क्योंकि इंडिया क्या कर रहा था, इंडिया लिट्टे को सप्रेस करने का काम कर रहा था, ठीक है, पर क्या हो रहा था, तमिल्स के खिलाफ भी काम हो रहे थे। तो इसकी वजह से जो इंडिया है वो बहुत ज़्यादा न्यूट्रल नहीं रह पा रहा कि हमें सिर्फ़ लिट्टे के खिलाफ इसी वायलेंस को ख़त्म करना है, क्योंकि हमारे खुद के तमिल जो लोग हैं वहाँ पर, उनके साथ भी बुरा व्यवहार हो रहा था। ठीक है बाय द गवर्नमेंट और by the army in some instances तो ये चीज़ है। उसके बाद 1987 के अंदर ये वाली बात आप समझो कि इस टाइम पे क्या हुआ था, एक ट्रीटी साइन की गई थी जिसमें कि जो हमारी इंडियन गवर्नमेंट है उसने पॉलिसी ऑफ़ डिसएंगेजमेंट जो है वो अपने आप को अपनाई थी, ठीक है, for Sri Lanka, Sri Lankan Indian internal troubles. मतलब कि 1987 में इंडिया ने कह दिया था कि आपका जो इंटरनल ट्रबल है उसमें हम इंटरफेयर नहीं कर रहे, क्योंकि एक्चुअल में एक अमेंडमेंट हुई थी उस समय पर जिसमें जो आपकी तमिल कम्युनिटी है उसकी बहुत सारी मांगों को जो है वो पूरा कर दिया गया था। पर ये जो आपकी लिट्टे कम्युनिटी है वो इंडियन गवर्नमेंट के खिलाफ थी कि आप बीच में आके मतलब सारे डिसीज़न क्यों ले रहे हो, मतलब सब कुछ तो हम कर रहे हैं, इतना वायलेंस क्रिएट कर रहे हैं हम, देखो, ठीक है, तो बात हमारे साथ होनी चाहिए, हमारी डिमांड को सुनना चाहिए। तो इसकी वजह से इंडिया और लिट्टे के बीच में भी वो था। तो ये चीज था कि 87 में हमने कह दिया था कि आपके इंटरनल अफेयर में हम नहीं करेंगे कोई भी इंटरफेरेंस। फिर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हमने श्रीलंका के साथ साइन कर रखा है, तो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि हम फ्री ट्रेड एक दूसरे के साथ करते हैं। और इंडिया जो है जब यहाँ पर सुनामी आई थी श्रीलंका में, उसके बाद जो रिकंस्ट्रक्शन का काम है उसमें हमने श्रीलंका की हेल्प की थी। उसके बाद हम बात करेंगे भूटान की। भूटान को आपकी बुक में हिमालयन किंगडम बोला गया है, ठीक है। उसके बाद भूटान देखो आपको पता है ना छोटा सा है, तो उसके छोटे साइज से ये बात याद रख लो कि हमारे बीच में कोई मेजर कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, ठीक है। तो उसके बाद आप ये देख लो दो चीजों को कि फर्स्ट चीज है कि भूटान की गवर्नमेंट अच्छी है, वो क्या कर रही है, जो गुरीला मिलिटेंट्स हैं नॉर्थ ईस्ट में जो कि भूटान से आते हैं, गुरीला मिलिटेंट्स कौन होते हैं, जो छुप छुप के वार करते हैं, ठीक है, ज्यादा ऐसे नहीं कि सा, आमने सामने की वॉर नहीं करते, जैसे हिट एंड रन वाला जो सिस्टम होता है, मारो और भागो, उस टाइप से थोड़े से लोग होते हैं जो कि चलते फिरते ही वॉर करते हैं, ठीक है। तो इन टाइप के लोगों को, मिलिटेंट्स को हटाने की कोशिश कर रही है फ्रॉम नॉर्थ ईस्ट, ठीक है, हमारी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से, तो दैट इज वेरी गुड. उसके बाद हमने क्या है, भूटान के अंदर एक big high hydro electric project शुरू किया है। तो हम क्या करते हैं कि भूटान के अंदर डेवलपमेंटल एड देते रहते हैं, तो इसकी वजह से हमारे रिलेशन बहुत अच्छे हैं। उसके बाद हम कंक्लूजन पे आ रहे हैं इस वाले टॉपिक की कि इंडिया जो है उसे सभी मानते हैं कि वो एक रीजनली डोमिनेंट पावर बनना चाहता है इंडिया।
तो इसमें देखो जो दूसरी कंट्रीज हैं, यानी कि साउथ एशिया की दूसरी कंट्रीज इंडिया के अलावा, वो क्या कह रही हैं? वो कह रही हैं कि जो इंडिया है वो साइज से भी बड़ा है, है भी पोजीशन में सेंटर में, तो इसकी वजह से वो क्या करता है, अपने नेबर्स को एक्सप्लॉइट करता है। पर इंडिया क्या कह रहा है, देखो इंडिया की बात को समझो। इंडिया ने कहा कि मुझे खुद डर लगा रहता है कि तुम सारी कंट्रीज में क्या कुछ होता रहता है, इतनी इंस्टेबिलिटी है। अगर तुम्हारी कंट्रीज में इंस्टेबिलिटी है और कोई बाहर की पावर आके तुम्हें रूल करने लग जाए, if any outside power gets influence on you all countries, तब मैं, मेरे ऊपर भी तो बुरा इफेक्ट पड़ेगा। तो इसकी वजह से मैं तुम सभी के इंटरनल अफेयर्स में तुम सभी की मदद करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। ये आपकी बुक में लिखा है। उसके बाद अगर आपने देखा कि आपने सारे में चैप्टर में क्या पढ़ा है, इंडिया की इसके साथ ये दिक्कत है, इंडिया की इस, इसके साथ ये दिक्कत है, तो आपको ये नहीं समझना कि ये सारी कंट्रीज अपने में बहुत अच्छी हैं, सारी दिक्कतें इंडिया की वजह से ही है, ऐसा नहीं समझेंगे, ठीक है। आपके पास तीन एग्जाम्पल दिए हैं कि और भी तरह के जो है डिस्प्यूट हैं इन सभी कंट्रीज के बीच में, जैसे माइग्रेशन की वजह से क्या हो रहा है, नेपाल और भूटान के बीच में और बांग्लादेश और म्यांमार के बीच में कॉन्फ्लिक्ट है। क्या है, नेपाली लोग जो है वो भूटान में घुस जाते हैं, ये प्रॉब्लम है। बांग्लादेश के रोहिंग्यास जो है वो म्यांमार में घुस जाते हैं, ठीक है, तो ये वाली प्रॉब्लम है। उसके बाद बांग्लादेश और नेपाल बीएन के अंदर क्या प्रॉब्लम है, रिवर डिस्प्यूट है। तो I guess आपको क्लियर हो गया हो। तो ये वाला जो है, आप मुझे कुछ समझ नहीं आया मैं आपको कैसे लर्न कराऊं। अगर कोई बच्चा जो है वो बहुत अच्छी ट्रिक दे सकता है कमेंट सेक्शन में, तो मैं उस कमेंट को पिन कर दूंगी, ठीक है। So I hope you will try out कि कैसे हम इसे लर्न कर सकते हैं। अब हम अगले टॉपिक पे चलते हैं। One of the very important topic SAARC. SAARC की फुल फॉर्म है एस ए, तो मैंने आपके पूरे चैप्टर में एस ए एस ए लिखा तो पता है आपको, साउथ एशिया, ठीक है। तो South Asian Association for Regional Cooperation, हम क्या करेंगे, कॉपरेट करेंगे एक दूसरे के साथ। तो रीजनल कॉपरेशन ये एक एसोसिएशन है जो रीजन में कॉपरेशन लाने के लिए बनी है। तो South Asian Association for Regional Cooperation ये 1985 के अंदर बनी थी, याद रखेंगे हम। इसका मेन एम है major regional initiative through multilateral means. हम एक दूसरे के साथ क्या करेंगे, रीजनली जो है कॉपरेट करेंगे थ्रू मल्टीलेटरल मीन्स, यानी कि एक ही एस्पेक्ट पे नहीं कि हम ट्रेड में ही सभी के साथ कॉपरेट, कॉपरेट करेंगे, पर हम कल्चरली, ठीक है, एक दूसरे को पॉलिटिकली सपोर्ट करेंगे, ये सारी चीजें। तो अभी वैसे कोई भी इतना बड़ा सक्सेस नहीं था सार्क, क्योंकि सारी कंट्रीज में आपने देख लिया कितने सारे पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं। पर 2004 के अंदर क्या हुआ, एक साफ्टा नाम का अग्रीमेंट जो है वो साइन होता है, जिसकी फुल फॉर्म है एस से तो आपको पता है साउथ एशिया। एफटीए का मतलब क्या होता है, ये आपने बहुत जगह पढ़ा होगा, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, ठीक है, free trade agreement, South Asian free trade agreement. अब उसके बाद देखो कि ये जो मतलब 2004 में आपने साइन कर दिया और ये इसका इफेक्ट कब से शुरू हुआ, फर्स्ट जनवरी 2006 से, ठीक है। अब ये जो साफ्टा है वो क्यों फॉर्म हुआ है, इट इज फॉर्म्ड कि हम सभी एक दूसरे के साथ ऐसी ऐसी रीजन बनाएं जहां पर कोई भी हमारी गवर्नमेंट जो है वो रिस्ट्रिक्शन नहीं क्रिएट करेगी। So it want to create formation of a free trade zone for whole South Asia, ठीक है। और इसकी वजह से क्या होगा, there will be trade tariff के अंदर जो है रिडक्शन हो जाएगा, ठीक है। अब इसके ऊपर अलग अलग आइडियोलॉजीज हैं, वो हम पढ़ लेते हैं। तीन आइडियोलॉजीज हैं कि इसकी क्या बेनिफिट्स हैं, ठीक है। सबसे पहले है जो हमारी दूसरी कंट्रीज हैं। दूसरी कंट्रीज क्या कहती हैं, दूसरी का मतलब क्या है कि जो हमने सात कंट्रीज पढ़ी हैं, छह बाकी की इंडिया को छोड़ के, वो कहते हैं this is a way for India to invade their market, ठीक है। मतलब हमारी मार्केट को इन्वेड करने के लिए इंडिया ये सब कुछ साफ्टा वगैरह जो है उसमें है, ठीक है। और हमारी सोसाइटी और पॉलिटिक्स और मार्केट को जो है इन्फ्लुएंस करने के लिए ये साफ्टा है, ठीक है। इंडिया क्या कहता है, इंडिया कहता है ये एक रियल इकोनॉमिक बेनिफिट है सभी कंट्रीज के लिए, इसकी वजह से फ्री ट्रेड हो पाएगा और हम ज्यादा अच्छी तरीके से पॉलिटिकल इश्यूज पे भी कॉपरेट कर पाएंगे। कुछ लोग जो है इंडिया के अंदर वो क्या कहते हैं, क्योंकि आ, इंडिया ने ऑलरेडी बायलेटरल एग्रीमेंट कर रखे हैं साइन एफटीए के। बायलेटरल का क्या मतलब होता है, दो कंट्रीज के बीच। मल्टीलेटरल का क्या मतलब होता है, कई कंट्रीज या कई एस्पेक्ट्स। तो इंडिया और भूटान ने, इंडिया और नेपाल ने और इंडिया और श्रीलंका ने बीएनएस, ठीक है, बीएनएस के साथ जो है एफटीए को साइन कर रखा है। एफटीए का क्या मतलब है कि हम इस इस एस्पेक्ट में जो है आपकी कंट्री को टैक्स नहीं भरना पड़ेगा या फिर इंपोर्ट ड्यूटी नहीं भरनी पड़ेगी, तो उस तरीके से। तो इसलिए इसकी ज्यादा जरूरत थी नहीं। इन्होंने कहा साफ्टा की जरूरत नहीं थी क्योंकि हमने पहले ही बीएनएस के साथ जो है एफटीए को साइन कर रखा है। उसके बाद हम पढ़ेंगे कि सार्क का इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन पे क्या इम्पैक्ट पड़ा। हमें पता है कॉन्फ्लिक्ट और वायलेंस होता रहता है, पर फिर भी सार्क क्या है, यहाँ पे बातचीत होगी लीडर्स के बीच में, so it will provide कि दोनों कंट्रीज़ जो हैं वो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स क्रिएट करें ताकि वॉर का रिस्क बहुत कम हो जाए बातचीत से, ठीक है? जब आपको किसी फ्रेंड पे कॉन्फिडेंस होता है तो आप, आपके बीच में डिस्प्यूट कम होता है ना तो वही चीज़ बताइए। उसके बाद सोशल एक्टिविस्ट और प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज जो हैं वो दोनों कंट्रीज़ के अंदर पीस को क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। जो साफ्टा है या सार्क है, वो बहुत सारे समिट भी वो करता है, ऑर्गेनाइज करता है, जिसकी वजह से जो दोनों कंट्रीज़ हैं वो बातचीत कर लेती हैं। आपको पता है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो है बस रूट्स क्रिएट की गई हैं कि अगर आपको पाकिस्तान जाना है या पाकिस्तान वाले वाले सिटीजन को इंडिया आना है तो ही और she can go with visa, ठीक है, और वो आसानी से दिया जाता है। और उसके बाद जो ट्रेड है दोनों पंजाब एरिया, आपको पता है कि पाकिस्तान में भी पंजाब है, हमारे इंडिया में भी पंजाब है, तो दोनों पंजाब में ट्रेड जो है वो अब ज़्यादा होने लग गया है। अब हम लास्ट पॉइंट पे आ गए इस टॉपिक के, वो है कि यूएस और चाइना का क्या इन्फ्लुएंस है सार्क के ऊपर या साउथ एशिया के ऊपर। तो आपको पता है कोई भी कंट्री जो है वो आइसोलेटेड नहीं है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप कह दो कि भाई हम किसी और कंट्री के साथ कोई बात नहीं करेंगे तो मतलब आप सबसे आइसोलेटेड हो, कोई कंट्री ना ही आपको कुछ कर सकती है, ऐसा नहीं होता। तो अभी यहाँ पे साउथ एशिया के ऊपर चाइना और जो यूएस है उसका इम्पैक्ट है, और इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशनशिप पर भी इन दोनों कंट्रीज़ का इम्पैक्ट है। 1991 के बाद दोनों कंट्रीज़ का जो एंगेजमेंट है हम दोनों के रिलेशन में, मतलब पाकिस्तान और इंडिया के बीच में, वो ज़्यादा हो गया है। तो आपको पता है कि चाइना जो है वो पाकिस्तान का ज़्यादा अच्छा फ्रेंड है, ठीक है। तो ये चीज़ इंडिया और चाइना के रिलेशन को भी बिगाड़ती है, ठीक है, कि भाई चाइना जो है वो पाकिस्तान को सपोर्ट करता है, पर फिर भी जो इंडिया है और पाकिस्तान है वो एक अपने देशों में डेवलपमेंट चाहते हैं, इसलिए वो चाहते हैं कि हम कोई भी वॉर ना क्रिएट करें, क्योंकि डेवलपमेंट के लिए पहली बात तो ये है ना कि घर में शांति हो तभी हम कोई काम करेंगे। उसके बाद जो आपका ग्लोबलाइजेशन है उसमें भी हम ज़्यादा पार्टिसिपेट कर रहे हैं एंड वी आर लाइक कि हमें कोई वॉर की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ये आपकी बुक में लिखा है। उसके बाद आपका जो यूएस है उसमें क्या है कि 1991 के बाद इसका भी रोल ज़्यादा हो गया है, क्योंकि हम दोनों कंट्रीज़ ने इकोनॉमिक रिफॉर्म्स और लिबरल इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को अपनाया है, ठीक है। वैसे जो चाइना का है कि भाई पाकिस्तान के ज़्यादा क्लोज है, ऐसा यूएस में नहीं है, दोनों के साथ अच्छा रिलेशन है और वो मॉडरेटर की तरह काम करते हैं कि अगर कोई भी छोटा मोटा डिस्प्यूट हो जाए तो वो सुलझाने की कोशिश करते हैं। और आपको पता है कि साउथ एशिया के बहुत सारे लोग हैं, स्पेशली पंजाब या हरियाणा के लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा यूएस गए हुए हैं, तो इसकी वजह से भी क्या है कि इंडिया और यूएस का रिलेशन अच्छा है। उसके बाद मार्केट जो है हमारे रीजन की, उसमें यूएस बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। ठीक है, अब हम एंडिंग कंक्लूजन देखो इस चैप्टर का कितना सुंदर है। आपके चैप्टर ने कहा कि कोई भी बाहर की कंट्री आपकी जो है साउथ एशिया के फ्यूचर को डिसाइड नहीं कर सकती। कौन डिसाइड कर सकता है कि क्या होने वाला फ्यूचर की, या तो हम कॉपरेट करेंगे, रीजनल ब्लॉक बन जाएँगे, हम बहुत ज्यादा कॉपरेशन करेंगे, या फिर हम कंफ्लिक्ट प्रोन जोन बन जाएँगे। वो है people and the government of South Asia. बाहर वाले लोग इतना इम्पैक्ट नहीं डाल सकते जितने आप खुद अपनी कंट्री के लिए इम्पैक्ट डाल सकते हो। So that is it. I hope you understood everything very well. Meet you in the next video. Bye.